Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल timeless है। सो let's start. आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स। सो, सबसे पहले हमारे पास है एस ऑफ पेंटिकल्स, फिर है हमारे पास death, next is the moon. So maybe इस वक्त आप लोगों की बातचीत चल रही है या कम चल रही है, कम चल रही है या बिल्कुल नहीं चल रही। I also feel कि आपके पर्सन ने कुछ नया स्टार्ट किया था जो सही नहीं गया है और उसकी वजह से ये इंसान बहुत परेशान है। मे बी इन्होंने बहुत ज़्यादा शेयर किया था सबसे, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली, आपको भी बताया था अपने किसी नए प्रोजेक्ट के बारे में, किसी चीज़ के बारे में, और वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी थे। बट I feel कि चीज़ें वैसी नहीं हुई जैसी उन्होंने प्लान की थी और इस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है because उनका कोई काम, कोई प्रोजेक्ट कुछ ख़राब हुआ है और ये उनके फाइनेंसिस से रिलेटेड था जो कुछ ख़राब हुआ है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। बट आपके पर्सन बहुत कोशिश कर रहे हैं कि उनके अंदर फिर से मोटिवेशन आए, फिर से उनके अंदर स्ट्रेंथ आए और वो आगे बढ़ सकें। सो, हमारे पास है बॉटम ऑफ द डेक पर overall feelings eight of cups. Right now ये इंसान डिस्टेंट नज़र आ रहे हैं आपसे। सो, अगर इस वक्त ये इंसान आपके साथ थोड़ा अजीब या कोल्ड बिहेव कर रहे हैं, आपसे सही तरह से बात नहीं कर रहे हैं, या आपको ऐसा लग रहा है कि वो रूड हो रहे हैं, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। सो I feel कि जैसे उनकी हायर सेल्फ आपसे ये कहना चाहती है कि don't take it personal, इसमें कोई चीज़ पर्सनल ना लीजिएगा क्योंकि आपकी वजह से उनका ऐसा बिहेवियर नहीं है। उनका ऐसा बिहेवियर उनके अपनी ज़िंदगी में जो हुआ है रिसेंटली, जो भी उनका प्रोजेक्ट, कोई काम उनका जो ख़राब हुआ है, उसकी वजह से वो आपके साथ ठीक से बिहेव नहीं कर पा रहे हैं। और वो ये बात जानते हैं कि ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है आपके साथ गलत बिहेव करने का, but they can't help it because वो बहुत ज़्यादा परेशान है और उनका किसी से बात करने का दिल नहीं कर रहा, ख़ुद को बस आइसोलेट करने का दिल कर रहा है, अकेले रहने का दिल कर रहा है, ताकि वो अपनी एनर्जी दोबारा से, अपनी स्ट्रेंथ गैदर कर सकें, थोड़ा रेस्ट रिलैक्स कर सकें और उसके बाद फिर अपने आप को you know अपनी एनर्जी को फिर से चार्ज कर सकें और वापस you know कुछ नया फिर से स्टार्ट करने की उनके अंदर मोटिवेशन आ जाए। सो, इसलिए इनको थोड़ी सी स्पेस, थोड़ा सा टाइम अकेला चाहिए। उसके अलावा I do feel कि ये इंसान, इनके दिल में आपके लिए बड़ा प्यार है। I do feel कि ये इंसान आपको अपनी फैमिली समझते हैं क्योंकि हमारे पास ये फैमिली कार्ड है, 1111 card, twin flame, soulmate energy भी हो सकती है ये।
बट रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स ये इंसान आपको अपनी फैमिली समझते हैं। ये इंसान, इनको आपकी सपोर्ट चाहिए, आपकी अप्रिसिएशन चाहिए, चाहे थोड़ी सी ही क्यों ना हो, बट ये इंसान चाहते हैं कि आप इनको अप्रिशिएट करें जो भी इनकी एफ़र्ट्स हैं उनके लिए। और ये इंसान आपके साथ एक हेल्दी, एक हैप्पी कनेक्शन बनाना चाहते हैं। ये आपसे कम्युनिकेट भी करेंगे बहुत जल्दी, बट राइट नाउ ये इंसान किसी से कनेक्ट नहीं करना चाह रहे हैं बिकॉज़ वो सैड हैं, वो डाउन फील कर रहे हैं। और इसका ये भी मतलब हो सकता है कि आप दोनों के दरमियान शायद लड़ाई हुई या कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से ये इंसान आपसे कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं। सो नीचे हमारे पास आ गया है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, और ये समटाइम्स हमें रिकन्सिलिएशन के बारे में भी बताता है। सो ये फिर से ये भी बताता है कि मे बी कोई प्रोजेक्ट वो आपके साथ स्टार्ट करना चाह रहे थे जो कि बड़ा फ्लॉप हो गया, नाकाम हो गया, सही से नहीं हुआ आप लोगों का कोई प्रोजेक्ट और इस वजह से वो परेशान हैं। बट इसका दूसरा मैसेज जो मैंने आपसे कहा वो यही है कि ये इंसान रिकन्सिलिएशन चाहते हैं अगर इस वक्त आप लोग अलहदा हैं। बट uh, ज़रूरी नहीं है कि बहुत से लोगों के लिए सेपरेशन नहीं भी है। इट्स जस्ट कि आपके पर्सन थोड़ा सा उनका मूड ऑफ है आजकल, एंड आई फील कि it has nothing to do with you, जो मैंने पहले आपसे शुरुआत में कहा इस रीडिंग के। सो ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे, बस उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए रिलैक्सेशन का, थोड़ा सा रेस्ट का और क्लियरली सोचने का कि अब आगे उन्होंने क्या करना है, जो उनका नुकसान हुआ है उसे वो ठीक कैसे कर सकते हैं और एक नई स्ट्रेटजी के साथ वो फिर से आना चाहते हैं। सो, आपसे वो सिर्फ सपोर्ट और थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग चाहते हैं and they absolutely love you, इसमें कोई शक नहीं है। ये इंसान आप इनके लिए इनकी फैमिली हैं और आई ऑल्सो फील कि मे बी आप लोग बहुत जल्दी कहीं पर आपकी मुलाकात भी होने वाली है, मे बी किसी की शादी में, किसी का बर्थडे हो सकता है, कोई सेलिब्रेशन हो सकती है, बट आई डू फील कि कुछ अरसे में आप लोगों की मुलाकात भी होगी और कम्युनिकेशन तो आप लोगों की बहुत जल्दी होगी। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.